हेलो फ्रेंड्स, गुड आफ्टरनून। स्वागत है आप सबका SHIVKRUPA CLASSES पर। दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग RPF constable व SI एग्जाम 2024 के आज शिफ्ट में पूछे सकने वाले मोस्ट इंपॉर्टेंट जीके जीएस व करंट अफेयर्स के प्रश्नों को सॉल्व करेंगे। दोस्तों, आपके एग्जाम्स में जीके जीएस व करंट अफेयर्स के जितने भी टॉपिक से क्वेश्चंस पूछे जाने हैं उन सभी टॉपिक्स को कलेक्ट करके ए टू जेड एक एक क्वेश्चन व एक एक फैक्ट चुन चुन के डाला गया है। इसके अलावा आपके प्रीवियस ईयर एग्जाम्स के प्रश्नों को भी शामिल किया गया है। साथ में एक्स्ट्रा फैक्ट को पूरी तरह से कवर करने का प्रयास किया गया है। तो दोस्तों, आप लोग इन्हें कॉन्सेंट्रेट होकर सॉल्व करें। क्वेश्चंस कम सॉल्व होने पर पुनः प्रश्नों का रिवीजन करें ताकि RPF constable व SI एग्जाम 2024 में आप लोग जीके जीएस व करंट अफेयर्स के टॉपिक से अच्छे से अच्छे स्कोर कर सकें। ध्यान रखें दोस्तों, आपके एग्जाम में आपका पूरा जीके यानी कि हिस्ट्री, पॉलिटी, ज्योग्राफी, इकोनॉमिक्स, आपका पूरा मिसलेनियस यानी विविध का चैप्टर, पूरा आपका जीएस यानी कि जनरल साइंस व करंट अफेयर्स, इन सभी टॉपिक्स का आपके एग्जाम में अच्छा खासा वेटेज है। 50 क्वेश्चन आपके यहाँ से पूछे जाएंगे। तो चलिए दोस्तों, ज़्यादा समय न लेते हुए हम लोग इन सभी मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्नों को सॉल्व करना शुरू करते हैं। दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 1 है हमारा, 71वीं मिस वर्ल्ड 2024 का खिताब किसने जीता? रिसेंटली करंट से मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, बिल्कुल आपके ट्रेंड में है, आपके लेवल में है। क्वेश्चन है हमारा, 71वीं मिस वर्ल्ड 2024 का खिताब किसने जीता? करेक्ट आंसर होगा क्रिस्टीना पिस्कोवा ने, जो कि चेक गणराज्य से आती हैं। अब चूंकि दोस्तों करंट से हमारा क्वेश्चन आया हुआ है तो इस टॉपिक से जितने भी क्वेश्चंस बनते हैं अधिकांश प्रश्नों को हम लोग यहीं पे कवर करेंगे। यही हमारे प्रिपरेशन की स्ट्रेटजी है दोस्तों कि जिस भी टॉपिक्स को हम लोग उठाएंगे उस टॉपिक्स के अधिकांश प्रश्नों को पूरे एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ वहीं पे कवर करेंगे। ध्यान दीजिएगा दोस्तों, आप लोग सारे क्वेश्चन सिलेक्टेड रखे गए हैं। पहला क्वेश्चन हमारा, इंडियन स्टील एसोसिएशन यानी कि आईएसए के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? करेक्ट आंसर होगा नवीन जिंदल। कौन? नवीन जिंदल। एक एक क्वेश्चन दोस्तों आपके एग्जाम की दृष्टि से सुपर लगाए गए हैं, आप लोग इन सभी प्रश्नों को रिवाइज जरूर करेंगे। आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन हमारा, प्रतिष्ठित महाराष्ट्र गौरव पुरस्कार 2024 से किसे सम्मानित किया गया? करेक्ट आंसर होगा डॉक्टर उमा रेले को। किन्हें? डॉक्टर उमा रेले को। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, सीमा सुरक्षा बल यानी कि बीएसएफ की पहली महिला स्नाइपर कौन बनी है? तो सुमन कुमारी है। वह टी ट्वेंटी विश्व कप 2024 में भारतीय क्रिकेट टीम के कप्तान कौन चुने गए? तो वो रोहित शर्मा है। पूरी तरह से आप अपडेट रहेंगे। आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन है दोस्तों, 33वें सरस्वती सम्मान 2023 से किसे सम्मानित किया गया? तो प्रभा वर्मा को किया गया। पूरी तरह से आप अपडेट रहेंगे। थोड़ा सा नोट देखिए यहाँ पे दोस्तों, प्रसिद्ध मलयालम कवि और साहित्यकार प्रभा वर्मा को उनके उपन्यास रौद्र सात्विकम, ये नाम आप जरूर ध्यान रखेंगे, इसी बुक्स के लिए ने ये 33वें सरस्वती सम्मान 2023 से सम्मानित किया गया है।
नेक्स्ट पॉइंट है, सरस्वती सम्मान के के बिरला फाउंडेशन के द्वारा प्रदान किया जाता है और यह दोस्तों साहित्य के क्षेत्र में दिया जाता है, ये भी पूरी तरह से आप अपडेट रखेंगे। बढ़ेंगे दोस्तों हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। थोड़ा सा हम आपको बता देना चाहते हैं दोस्तों, जो कि आपके एग्जाम में 50 क्वेश्चन का वेटेज है, यानी अच्छा खासा वेटेज। इनके पूरे पाठ्यक्रम को, यानी कि आपका पूरा जीके आएगा जिसमें हिस्ट्री, पॉलिटी, ज्योग्राफी, इकोनॉमिक्स आएंगे, आपका पूरा मिसलेनियस यानी विविध का चैप्टर आएगा जो कि आपके एग्जाम में पूरी तरह से टेन में रहता है। इसके अलावा आपका जीएस यानी कि जनरल साइंस और करंट। करंट में दोस्तों हम लोगों ने 2023 से स्टार्ट किए थे इस एग्जाम के लिए और 2024 में रिसेंटली 2024 तक के करंट को पूरी तरह से अपडेट कर दिया गया है और सारे क्लासेस के वीडियोस के पीडीएफ जो कि हमारे द्वारा अभ्यर्थियों को दिए जा रहे हैं। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। क्या हमारा क्वेश्चन, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस 2024 की स्थिति को मनाया गया तो 8 मार्च को मनाया गया है। नेक्स्ट है, विश्व किडनी दिवस 2024 की स्थिति को मनाया गया तो 14 मार्च को मनाया गया है। अगला, विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस 2024 की स्थिति को मनाया गया तो 15 मार्च को और विश्व जल दिवस 2024 की स्थिति को मनाया गया तो 22 मार्च को। पूरी तरह से आप अपडेट रहेंगे। आगे बढ़िए, क्वेश्चन है, मुख्यमंत्री विश्वकर्मा पेंशन योजना किस राज्य सरकार की योजना है? तो राजस्थान। जो टॉपिक्स उठाए जाते हैं करंट में भी दोस्तों, उनको वहीं पे पूरी तरह से कवर कर लिया जाता है। अभी राज्य सरकार की योजना हम लोग कवर करें। इससे पहले दोस्तों मार्च में जो महत्वपूर्ण दिवस मनाए गए 2024 में रिसेंटली, उनको हम लोग यहाँ पे अपडेट किए हैं। आगे बढ़िए, किस राज्य सरकार के द्वारा रामलला दर्शन योजना, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा आपके एग्जाम के लिए, प्रारंभ करने की घोषणा की गई? तो ये छत्तीसगढ़ राज्य सरकार के द्वारा किया गया। आगे बढ़िएगा, किस राज्य सरकार ने महिलाओं के लिए गृह लक्ष्मी योजना की शुरुआत की है? तो कर्नाटक के द्वारा शुरू किया गया है। और मुख्यमंत्री नाश्ता योजना किस राज्य सरकार के द्वारा शुरू की गई? तो तमिलनाडु राज्य सरकार के द्वारा। पूरी तरह से आप अपडेट रहेंगे। ये करंट के क्वेश्चन है दोस्तों, जिनको अब तक हम लोग सॉल्व कर रहे हैं। आगे बढ़िए, सब कुछ आपके पीडीएफ में पूरी तरह से मेंशन है। सारे क्लासेस के वीडियोस के पीडीएफ भी हमारे द्वारा अभ्यर्थियों को दिया जा रहा है। अगला क्वेश्चन क्या है, राष्ट्रीय जांच एजेंसी यानी कि एनआईए के नए महानिदेशक कौन बने? सदानंद वसंत है। नेक्स्ट, भारत का सबसे ऊंचा मौसम टावर का उद्घाटन कहाँ किया गया? तो भोपाल, मध्य प्रदेश में। भोपाल एग्जैक्ट लोकेशन रहेगा, इससे भी आप लोग अपडेट रहेंगे ताकि अगर ऑप्शन में यही आए तो आपके क्वेश्चन मिस ना हो और ना ही आप लोगों को तुक्का लगाना पड़े। आगे बढ़िएगा, भारत के किस राज्य में सिग्मो उत्सव 2024 मनाया गया? तो गोवा में। और भारत की पैरालंपिक समिति के नए अध्यक्ष कौन बने? देवेंद्र झाझरिया। पूरी तरह से आप अपडेट रहेंगे। ये करंट के क्वेश्चन थे जिनको हम लोगों ने कवर किए हैं। थोड़ा सा यहाँ पे दोस्तों हम लोग पीडीएफ के बारे में बात करेंगे, पुनः हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलेंगे। ध्यान देंगे आप लोग। लेकिन हम लोग सबसे पहले RPF constable वाइस एग्जाम 2024 के बारे में ही बात करेंगे, जिसका दोस्तों हम लोग यहाँ पे प्रिपरेशन भी कर रहे हैं। ध्यान देंगे दोस्तों, आपके एग्जाम में आपका पूरा जीके यानी कि हिस्ट्री, पॉलिटी, ज्योग्राफी, इकोनॉमिक्स, आपका पूरा मिसलेनियस वाला चैप्टर यानी विविध का चैप्टर, पूरा आपका जीएस यानी कि जनरल साइंस और करंट अफेयर्स, इन सभी टॉपिक्स का आपके एग्जाम में 50 क्वेश्चन का वेटेज है, आप लोग जानते होंगे। इनके पूरे पाठ्यक्रम को हमारे द्वारा 25 पीडीएफ में पूरी तरह से कवर कर लिया गया है, जिसकी पेड फीस सौ रुपये रखी गई। व्हाट्सअप नंबर आप लोगों के सामने, जहां पर आप जुड़कर पीडीएफ ले सकते हैं। सेकेंड पीडीएफ के बारे में बात करना चाहेंगे दोस्तों, ये हमारा एक कंबाइंड पीडीएफ है, इसका नया वर्जन पूरी तरह से रेडी कर दिया गया है। यह पीडीएफ है हमारा बिहार एसएससी व बिहार पुलिस कांस्टेबल का।
नेक्स्ट पीडीएफ जो हमारे द्वारा अभ्यर्थी को दिया जा रहा है दोस्तों, ये यूपी पुलिस कांस्टेबल एग्जाम 2024, इसका नया वर्जन भी पूरी तरह से रेडी कर दिया गया है और एसएससी आल एग्जाम 2024 का पीडीएफ भी पूरी तरह से रेडी है, जो कि अभ्यर्थियों को दिया भी जा रहा है। इसमें आपके दो एग्जाम्स निकल चुके हैं, सीपीओ भी हो चुका है और दोस्तों सीएचएसएल भी हो चुका है। काफ़ी हेल्पफुल भी हमारा पीडीएफ रहा। इसके बाद में आपका एमटीएस, जिसका हम दोस्तों ऑप्शनल यानी पर्सनल भी पीडीएफ रेडी कर दिए हैं और इसके बाद में आपकी जीडी भी आने वाली है। तो इनके भी पूरे पाठ्यक्रम को यहाँ पे दोस्तों ट्वेंटी फाइव पीडीएफ में पूरी तरह से कवर किया गया है। ध्यान रखेंगे, व्हाट्सअप नंबर आप लोगों के सामने, जहाँ पर आप जुड़कर पीडीएफ ले सकते हैं। एक बात कहना चाहेंगे दोस्तों, जितने लोग ऑलरेडी पीडीएफ ले चुके हैं, ले रहे हैं, आप पीडीएफ का प्रिंट आउट जरूर निकलवाएं दोस्तों। प्रिंट आउट निकलवाने से एक अच्छी खासी सेट बन जाएगी, आप अंडरलाइन लगा के स्टडी कर सकते हैं, पुनः रिवाइज कर सकते हैं। और अगर आप इतना कर लेते हैं, कम से कम समय में आप लोगों की प्रिपरेशन अच्छे खासे ढंग से क्लियर हो जाती है। अगला क्वेश्चन देखेंगे हम लोग, क्या है, फ्रांस की राजधानी पेरिस किस नदी के तट पर स्थित है? करेक्ट आंसर होगा सीन नदी के तट पर। यहाँ से दो सीट आपके पीडीएफ में लगी हुई है। एक भारत के जितने महत्वपूर्ण दोस्तों शहर हैं यानी कि नगर हैं किस नदी के किनारे स्थित है, और एक विश्व लेवल पे यानी अंतर्राष्ट्रीय लेवल पे। तो दो दोनों सीट लगी हुई है। यहाँ पे हमारा क्वेश्चन जो आया वो दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय लेवल पर यानी जो विश्व के प्रमुख शहर है किस नदी के तट पर स्थित है, इनको इस सीट में हम लोग पूरी तरह से कवर करेंगे। तो यहाँ पे हमारी सीट लगी है दोस्तों, सब कुछ इस टॉपिक से रिलेटेड आपके इस सीट में मेंशन किया गया है। अगर इस सीट को आप लोग रिवाइज रखते हैं तो इस टॉपिक से कोई भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में आते हैं ना क्वेश्चन आपसे मिस होंगे और ना ही क्वेश्चन आपसे गलत होंगे। तो चलिए शुरू करते हैं हम लोग। क्वेश्चन है हमारा, फ्रांस की राजधानी पेरिस किस नदी के तट पर स्थित है? करेक्ट आंसर होगा सीन नदी के तट पर। अब एक नदी तट पर स्थित एक तरफ दिया गया है विश्व के प्रमुख नगर और दूसरी तरफ नदी के नाम। सबसे पहले दोस्तों बगदाद, जो कि इराक की राजधानी है, ये भी आप लोग ध्यान रखें, डायरेक्टली क्वेश्चन बन जाता है तो हम इस तरह से दोस्तों यहाँ पे मेंशन कर देते हैं। तो बगदाद जो कि इराक की राजधानी है, टाइग्रिस नदी के तट पर स्थित है। बर्लिन दोस्तों जर्मनी का एक शहर आप लोग जानते हैं, स्प्री नदी के तट पर स्थित है। उसके बाद ऑस्ट्रेलिया में दोस्तों जो पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया है एक स्टेट है, उसकी राजधानी पर्थ है जो कि स्वान नदी के तट पर स्थित है। इतना डीपली भी ध्यान रखें। रोम जो कि इटली की राजधानी आप लोग जानते होंगे दोस्तों, ये टाइबर नदी के तट पर स्थित है। पूरी तरह से आप अपडेट रहेंगे। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट पॉइंट क्या दोस्तों, लंदन जो कि इंग्लैंड की राजधानी है या टेम्स नदी के तट पर स्थित है। हाईलाइटेड आप लोग जानते हैं, हजारों बार वनडे एग्जाम में पूछा गया है। रूस की राजधानी मास्को है दोस्तों, जो कि मोस्कावा नदी के तट पर स्थित है। खार्तूम सूडान की राजधानी नील नदी के तट पर स्थित है। ब्यूनस आयर्स जो कि अर्जेंटीना की राजधानी है, ला प्लाटा नदी के तट पर स्थित है। शिकागो एक शहर है दोस्तों संयुक्त राज्य अमेरिका का, ये शिकागो नदी के तट पर स्थित है। मॉन्ट्रियल भी एक शहर है कनाडा का, जो कि सेंट लॉरेंस नदी के तट पर स्थित है। सिडनी एक दोस्तों राजधानी है ऑस्ट्रेलिया के एक स्टेट की, जो कि डार्लिंग नदी के तट पर स्थित है। बुडापेस्ट जो कि हंगरी की राजधानी है, डेन्यूब नदी के तट पर स्थित है। पूरी तरह से आप अपडेट रहेंगे। जितने दोस्तों आपके एग्जाम्स के लिए हैं सब पूरी तरह से कवर है, इसी में से क्वेश्चंस बनते रहते हैं आपके एग्जाम में और रिपीट होते रहते हैं।
वाशिंगटन पूरा नाम है दोस्तों वाशिंगटन डीसी, यानी कि वाशिंगटन डिस्ट्रिक्ट ऑफ कोलंबिया। ये संयुक्त राज्य अमेरिका की राजधानी है जो कि पोटोमैक नदी के तट पर स्थित है। जापान की राजधानी अब जानते हैं टोक्यो है, अराकावा नदी के तट पर स्थित है। शंघाई चीन का एक शहर है, यांगटीसी क्यांग नदी के तट पर स्थित है। रंगून जो कि म्यांमार की राजधानी इरावती नदी के तट पर स्थित है। ओटावा जो कि कनाडा की राजधानी दोस्तों सेंट लॉरेंस नदी के तट पर स्थित है। न्यूयॉर्क शहर है एक हडसन नदी के तट पर स्थित है अमेरिका का। डबलिन जो कि आयरलैंड की राजधानी है लीफे नदी के तट पर स्थित है। पूरी तरह से आप अपडेट रखेंगे ताकि किसी भी टॉपिक से कोई भी क्वेश्चन आपका मिस ना हो। आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन क्या रखा गया है, सेरीकल्चर में किसका अध्ययन किया जाता है? तो रेशम कीट पालन का। साइंस का एक पार्ट है दोस्तों, आप लोग जानते हैं, ये एक ब्रांच कह सकते हैं, शाखा है, यानी कि आप जानते हैं बहुत सारे दोस्तों साइंस के अंदर अलग अलग पार्ट हैं जिसमें अध्ययन किए जाते हैं बहुत सारी चीज़ों की। डायरेक्टली यहाँ से क्वेश्चंस बनते हैं, तो इस सीट को आप लोग पूरी तरह से रिवाइज रखेंगे दोस्तों, क्वेश्चंस आपके एग्जाम में यहाँ से आते ही आते हैं। चलिए शुरू करते हैं हम लोग। क्वेश्चन क्या हमारा, सेरीकल्चर में किसका अध्ययन किया जाता है? तो रेशम कीट पालन का। महत्वपूर्ण दोस्तों जो विज्ञान की शाखा है उनको आप लोग कवर कीजिए कि किसमें किसका अध्ययन किया जाता है। सबसे पहले एपीकल्चर है मोस्ट इंपॉर्टेंट, जिसमें कि मधुमक्खी पालन का अध्ययन किया जाता है। पीसीकल्चर में दोस्तों मत्स्य पालन का अध्ययन किया जाता है, बिल्कुल हाईलाइटेड क्वेश्चन है। माइकोलॉजी में कवकों का अध्ययन किया जाता है। उसी के साथ देखेंगे फाइकोलॉजी में शैवालों का अध्ययन किया जाता है। एंथोलॉजी में पुष्पों का अध्ययन किया जाता है। वो हर दोस्तों टॉपिक्स जहां से आपके एग्जाम में क्वेश्चंस बने सब कुछ पूरी तरह से कवर कर दिया गया है। पामोलॉजी में बात की जाए फलों का अध्ययन किया जाता है। आर्निथोलॉजी में पक्षियों का अध्ययन किया जाता है। एंटोमोलॉजी में कीटों का अध्ययन किया जाता है। डेंड्रोलॉजी में वृक्षों झाड़ियों का अध्ययन किया जाता है। आफियोलॉजी में दोस्तों सर्पों का अध्ययन होता है। शारोलॉजी में छिपकलियों का अध्ययन किया जाता है। सिल्वीकल्चर में काष्ठी पेड़ों का संवर्धन से रिलेटेड है। हॉर्टिकल्चर हजारों बार पूछा गया, आप लोग जानते होंगे। हॉर्टिकल्चर क्या है दोस्तों, किसका अध्ययन? उद्यान विज्ञान का किया जाता है। आगे बढ़िएगा नेक्स्ट पॉइंट की ओर। यहाँ से अगला पॉइंट क्या है दोस्तों हमारा लास्ट पॉइंट फ्लोरिकल्चर, जिसमें दोस्तों फूलों की खेती का अध्ययन किया जाता है। पूरी तरह से अपडेट रहेंगे। सब्सक्राइब करें आप हमारे स्टडी चैनल SHIVKRUPA CLASSES को इसी तरह के वीडियोस के लिए। पीडीएफ के बारे में ऑलरेडी बात हो चुकी है, नया वर्जन कंबाइन पूरी तरह से रेडी है। बिहार एसएससी वहाँ बिहार पुलिस कांस्टेबल का RPF constable एस एग्जाम 2024 का पीडीएफ रेडी है। एसएससी ऑल एग्जाम पूरी तरह से रेडी है। यूपी पुलिस कांस्टेबल एग्जाम 2024 नया वर्जन पूरी तरह से इसका भी रेडी है। बढ़ेंगे दोस्तों हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। क्या हमारा क्वेश्चन, पुरातात्विक नगर मोहनजोदड़ो किस नदी के तट पर स्थित है? सिंधु नदी के तट पर। हड़प्पाकालीन जो स्थल है आप जानते हैं दोस्तों, ये भी आपका मोस्ट टॉपिक्स है, काफ़ी लोग इग्नोर करके चलते हैं, लेकिन वो हर टॉपिक्स जहाँ से आपके एग्जाम में क्वेश्चंस बने, आपके पाठ्यक्रम में मेंशन है, सबको हमें पूरी तरह से अपडेट करने हैं। ध्यान देंगे। अब महात्मा जो हड़प्पाकालीन स्थल थे दोस्तों किस नदी के तट पर स्थित है, डायरेक्टली क्वेश्चंस बनते हैं, तो देखेंगे। इसलिए पहले क्वेश्चन रखा गया है, पुरातात्विक नगर मोहनजोदड़ो किस नदी के तट पर स्थित है? करेक्ट आंसर होगा सिंधु नदी के तट पर। अब एक तरफ दोस्तों हड़प्पाकालीन नगरों के नाम दिए गए हैं, दूसरी तरफ नदी तट यानी कौन से नगर किस नदी के तट पर स्थित थे। चलिए शुरू करेंगे हम लोग पहले पॉइंट से। देखिएगा सबसे पहले हड़प्पा है दोस्तों जो कि रावी नदी के तट पर स्थित था, पूरी तरह से अपडेट रखेंगे। अब मोहनजोदड़ो चन्हूदड़ो और कोट दीजी तीनों के साथ देखेंगे क्योंकि तीनों की तीनों दोस्तों सिंधु नदी के तट पर स्थित है। पूरी तरह से आप अपडेट रहेंगे। आगे बढ़िए, एक एक क्वेश्चन की कीमत आप लोग जानते हैं। रोपड़ की बात की जाए सतलज नदी के तट पर स्थित था। कालीबंगा दोस्तों घग्गर नदी के तट पर स्थित था। लोथल मोस्ट इंपॉर्टेंट एक बंदरगाह भी है दोस्तों, लोथल जाना जाता था जो कि भोगवा नदी के तट पर स्थित था। आलमगीरपुर हिंडन नदी के तट पर स्थित था। बनावली की बात की जाए सरस्वती नदी के तट पर। मांडा दोस्तों चिनाब नदी के तट पर। दैमाबाद परवरा नदी के तट पर। राखी गढ़ी दोस्तों घग्गर नदी के तट पर। जैसे हम लोग आज के बारे में पढ़ते हैं दोस्तों कि पटना किस नदी के तट पर स्थित है, इसे हड़प्पा कालीन स्थल है, इनसे भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में बराबर बनते हैं। आगे बढ़िएगा, क्वेश्चन क्या है अगला हमारा क्वेश्चन रखा गया दोस्तों, बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? मध्य प्रदेश में। क्वेश्चन कहाँ से आया दोस्तों? इन्वायरमेंट को जोड़ के यहाँ से ज्योग्राफी से क्वेश्चन उठाया गया है। सुपर क्वेश्चन रखा गया, आपका सुपर टॉपिक है। मोस्ट ऑफ क्वेश्चंस की सीट आपके सामने लगा दी गई है, इसको आप लोग अपडेट रखेंगे। बहुत सारे क्वेश्चन दोस्तों इस टॉपिक के आपके एग्जाम के लिए पूरी तरह से कवर होंगे। चलिए शुरू करते हैं हम लोग। क्वेश्चन क्या हमारा, बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? करेक्ट आंसर होगा मध्य प्रदेश में। पहले क्वेश्चन से शुरू कीजिएगा। क्या है, हिमालय की सबसे बाहरी पर्वत श्रेणी कौन सी है? तो शिवालिक है। नेक्स्ट, भारत की सबसे पुरानी पर्वत श्रृंखला कौन सी? अरावली है। अगला है, प्रायद्वीपीय भारत या दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो अनाईमुडी है। सेकंड पे सबसे ऊंची चोटी कौन सी है प्रायद्वीपीय भारत या दक्षिण भारत की, ये आप लोग कमेंट करके जरूर बताएंगे। अगला है, सह्याद्री पर्वत श्रृंखला को और किस नाम से जाना जाता है? तो पश्चिमी घाट के नाम से बहुत बार पूछा गया है। नेक्स्ट, किस पर्वतीय स्थल को सतपुड़ा की रानी कहा जाता है? तो पंचमढ़ी है। अब गारो, खासी और जयंतिया तीनों पहाड़ियों के नाम एक साथ दे दिए गए हैं ताकि एक साथ कवर हो जाए। किस राज्य में स्थित है? मेघालय। नेक्स्ट, शिव समुद्रम जलप्रपात किस नदी पर स्थित है? कावेरी नदी के तट पर। और लोनार झील भारत के किस राज्य में स्थित है? तो महाराष्ट्र में। पूरी तरह से आप अपडेट रहेंगे। आगे बढ़िएगा, अगला क्वेश्चन क्या हमारा, काली मिट्टी को और किस नाम से जाना जाता है? तो रेगुर मिट्टी, ये भी बार बार पूछा गया है। और कपास की खेती के लिए सबसे उपयुक्त मिट्टी कौन सी मानी जाती है? तो काली मिट्टी। चाय की खेती के लिए उपयुक्त मिट्टी कमेंट करके आप लोग बता देंगे। नेक्स्ट, उत्तरी पूर्वी मानसून से भारत के किस प्रदेश में मुख्यतः वर्षा होती है? तो तमिलनाडु में। कभी कभी ऑप्शन में आता है तमिलनाडु के तटीय क्षेत्रों में, तो एग्जैक्ट लोकेशन हो जाता है। नेक्स्ट, उज्जैन किस नदी के किनारे स्थित है? क्षिप्रा। आगे बढ़िएगा, प्रायद्वीप भारत या दक्षिण भारत की सबसे बड़ी नदी। अब वहाँ पे चोटी की बात हुई थी, यहाँ पे नदी तो गोदावरी है। और आप जानते हैं नासिक जो शहर है इसी नदी के तट पर स्थित है और इस नदी को वृद्ध गंगा, बूढ़ी गंगा ऐसे नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट, दक्षिण गंगोत्री क्या है? तो अंटार्कटिका में स्थित एक स्वचालित स्टेशन है। नेक्स्ट, भागीरथी और अलकनंदा नदी के संगम पर स्थित नगर है तो देवप्रयाग है। नेक्स्ट, बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? तो मध्य प्रदेश में। पूरी तरह से अपडेट रहेंगे। आगे देखिएगा, चार क्वेश्चन एक साथ। पहले सुंदरवन टाइगर रिजर्व किस राज्य में स्थित है? पश्चिम बंगाल में। फिर है केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान भारत के किस राज्य में स्थित है? करेक्ट आंसर होगा राजस्थान में। फिर है सिमलीपाल टाइगर रिजर्व किस राज्य में स्थित है? तो उड़ीसा में। और इंद्रावती टाइगर रिजर्व भारत के किस राज्य में स्थित है? तो छत्तीसगढ़ में। सब कुछ आप अपडेट रखेंगे। आगे बढ़िएगा, अगला क्वेश्चन क्या है हमारा, भारत के किस राज्य में सर्वाधिक वन पाए जाते हैं? तो मध्य प्रदेश में। नेक्स्ट, भारत का प्रथम राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? तो कार्बेट नेशनल पार्क है। कहाँ पे स्थित है आप लोग बताएं। पश्चिम बंगाल में रानीगंज का संबंध किससे, किसके कारण फेमस है? तो कोयला क्षेत्र। और नागार्जुन सागर परियोजना किस नदी पर संचालित है? कृष्णा नदी। आगे बढ़िएगा, भारत की सबसे छोटी अंतर्राष्ट्रीय सीमा किस देश के साथ है? तो ये आप क्लियर करेंगे दोस्तों, कमेंट के लिए दिया गया है आपको कि यहाँ पे अफगानिस्तान आपका इस समय करेक्ट आंसर होना चाहिए या फिर भूटान, कमेंट करके ज़रूर बताएंगे। नेक्स्ट, न्यू मूर द्वीप कहाँ स्थित है? बंगाल की खाड़ी में। अरावली श्रेणियाँ किस राज्य में स्थित है? राजस्थान। और प्रायद्वीपीय भारत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? नाईमुडी। पूरी तरह से अपडेट रहेंगे। नेक्स्ट, पूर्वी घाट एवं पश्चिमी घाट पर्वत श्रेणियों का सम्मिलन कहाँ है? नीलगिरी पहाड़ियों पर, बहुत बार पूछा गया है। कार्डमम पहाड़ी कहाँ पर स्थित है? केरल में। फिर क्या दोस्तों अगला क्वेश्चन हमारा, पंचगंगा तथा दूधगंगा किसकी सहायक नदी? तो कृष्णा की। और मानस किस नदी की उपनदी यानी किस नदी की सहायक नदी है? तो ब्रह्मपुत्र नदी की, मानस नदी बहुत बार पूछा गया है। आगे बढ़िएगा, क्वेश्चन क्या अगला हमारा, भारत और नेपाल के मध्य, क्वेश्चन देखेंगे, भारत और नेपाल के मध्य कौन सी नदी सीमा बनाती है? तो काली नदी है। नेक्स्ट, उज्जैन किस नदी के तट पर स्थित है? क्षिप्रा नदी। जमशेदपुर किस नदी के तट पर स्थित है? स्वर्णरेखा नदी। और जौनपुर किस नदी के तट पर स्थित है? गोमती। सब कुछ अपडेट है पूरी तरह से। नेक्स्ट, चिल्का झील किस राज्य में स्थित है? उड़ीसा में। रानी लक्ष्मीबाई बांध किस राज्य में स्थित है? किस नदी के तट पर स्थित है? तो बेतवा। कोयना बांध किस राज्य में स्थित है? महाराष्ट्र। और मेटूर बांध किस राज्य में स्थित है? तो तमिलनाडु। आगे बढ़िएगा, क्वेश्चन है, भारत में मीठे पानी की सबसे बड़ी झील कौन सी है? तो वुलर झील है। लोकेशन आप लोग बताएंगे। नेक्स्ट, लोनार झील किस राज्य में स्थित है? महाराष्ट्र। कोलेरू झील किस राज्य में स्थित है? आंध्र प्रदेश। और हुंडरू जलप्रपात किस नदी पर संचालित है? तो स्वर्णरेखा नदी पर। पूरी तरह से आप अपडेट रहेंगे। पीडीएफ के लिए दोस्तों ये हमारा व्हाट्सअप नंबर लगा है। बढ़ेंगे दोस्तों हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन क्या है हमारा अगला देखेंगे आप लोग। क्वेश्चन रखा गया दोस्तों, धन विधेयक की परिभाषा भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में वर्णित है? करेक्ट आंसर होगा अनुच्छेद 110 में। पॉलिटी से आया हुआ, कहाँ से दोस्तों? आर्टिकल से। तो हम लोग क्या करेंगे, पॉलिटी के जितने आर्टिकल से रिलेटेड क्वेश्चंस होते हैं उनको तो हम पूरी तरह से इस सेट में कवर करेंगे ही, इसके साथ पॉलिटी के और भी बहुत सारे क्वेश्चंस को दोस्तों यहाँ पे हम लोग एक साथ कवर करने वाले हैं। देखिएगा ये एक क्वेश्चन यहाँ पे आपके एग्जाम के लिए सुपर लगाए गए हैं। चलिए शुरू करते हैं हम लोग। क्वेश्चन क्या हमारा, धन विधेयक की परिभाषा भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में वर्णित है? करेक्ट आंसर होगा 110 में। पहला क्वेश्चन से, रेगुलेटिंग एक्ट कब पारित किया गया? 1773 ईस्वी में। नेक्स्ट, बी आर अंबेडकर का संविधान सभा में निर्वाचन कहाँ से हुआ था? पश्चिम बंगाल में। नेक्स्ट, किस अनुच्छेद के तहत अवशिष्ट शक्तियां केंद्र के पास है? तो 248। और भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में धन विधेयक की परिभाषा दी गई? तो 110 में। आगे बढ़िएगा, क्वेश्चन है चार एक साथ देखेंगे। पहला है, संविधान के किस अनुच्छेद द्वारा लोक सेवाओं को संरक्षण प्रदान किया गया? तो अनुच्छेद 311 है। नेक्स्ट, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में निर्वाचन आयोग के लिए प्रावधान है? तो अनुच्छेद 324 है। नेक्स्ट, संघ लोक सेवा के कार्यों का उल्लेख किस अनुच्छेद के अंतर्गत आता है? तो अनुच्छेद 320। और संसद को संविधान संशोधन का अधिकार किस अनुच्छेद के तहत दिया गया है? तो अनुच्छेद 368। पूरी तरह से आप अपडेट रहेंगे। आगे बढ़िएगा, अगला क्वेश्चन देखेंगे हम लोग क्या है, क्वेश्चन रखा गया है दोस्तों, नए राज्य के गठन अथवा सीमा में परिवर्तन करने का अधिकार किसको है? तो संसद को है। नेक्स्ट, भाषा के आधार पर गठित, भाषा के आधार पर राज्यों का पुनर्गठन किस वर्ष में किया गया था? तो 1956 में। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। वह भारतीय संविधान के अनुसार वर्तमान में संपत्ति का अधिकार कैसा अधिकार है? तो एक विधिक अधिकार है, यानी कि कानूनी अधिकार है। आगे बढ़िए, अगला क्वेश्चन क्या है? संविधान सभा की प्रथम बैठक कब हुई थी? 9 दिसंबर 1946 को। डेट जरूर ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट, भारतीय संविधान को कब अंगीकृत किया गया? तो 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। नेक्स्ट, संविधान निर्माण के समय प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? Doctor B R Ambedkar. और भारतीय संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष कौन थे? तो डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा। आगे बढ़िएगा, अगला क्वेश्चन क्या हमारा? भारतीय संविधान में चार क्वेश्चन एक साथ देखेंगे, चारों सुपर लगे हैं। पहला है, भारतीय संविधान में, भारतीय संविधान सभा में उद्देश्य प्रस्ताव किसने प्रस्तुत किया था? तो पंडित जवाहरलाल नेहरू ने। नेक्स्ट, भारतीय संविधान में वर्णित मूल अधिकार किस देश के संविधान से लिया गया? तो संयुक्त राज्य अमेरिका से। नेक्स्ट, भारतीय संविधान में समवर्ती सूची की प्रेरणा किस देश के संविधान से ली गई? तो ऑस्ट्रेलिया से। और भारतीय संविधान में एकल नागरिकता का प्रावधान किस देश के संविधान से लिया गया? तो ब्रिटेन से। ध्यान रखेंगे आप लोग, जो विदेशी स्रोत है मोस्ट इंपॉर्टेंट, आप जानते होंगे। आगे बढ़िएगा, अब यहाँ से पहला क्वेश्चन देखिए आप लोग को क्या है, वार्षिक वित्तीय विवरण जिसे हम लोग बजट के नाम से जाने जाते हैं, जानते हैं, पूछा जा रहा है कौन संविधान के किस अनुच्छेद में है? तो 112 में है। नेक्स्ट, धन विधेयक की परिभाषा संविधान के किस अनुच्छेद में? 110 में, जो हमारा आंसर था। अस्पृश्यता का अंत मोस्ट इंपॉर्टेंट का वर्णन संविधान के किस अनुच्छेद में? तो 17 में। और संसद के गठन का प्रावधान संविधान के किस अनुच्छेद में वर्णित है? तो उन्नासी में। आगे बढ़िएगा, क्वेश्चन है, भारत में त्रिस्तरीय पंचायती राज प्रणाली का प्रस्ताव किसने दिया था? तो बलवंत राय मेहता समिति ने। नेक्स्ट, तिहत्तरवां संविधान संशोधन कब हुआ था? उन्नीस सौ बानबे में। फिर है, भारतीय संसद के संयुक्त सत्र की अध्यक्षता कौन करता है? लोकसभा अध्यक्ष। और भारतीय संविधान के किस भाग में मौलिक अधिकारों का वर्णन है? तो भाग तीन है। आगे बढ़िए, अगला क्वेश्चन क्या है दोस्तों, संविधान के किस अनुच्छेद के तहत भारत में राष्ट्रपति पर महाभियोग चलाया जा सकता है? तो अनुच्छेद इकसठ है। नेक्स्ट, किस अनुच्छेद के तहत मंत्रीगण सामूहिक रूप से लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होते हैं? तो अनुच्छेद पचहत्तर है। फिर किस संविधान संशोधन द्वारा गोवा को पूर्ण राज्य का दर्जा दिया गया? तो छप्पनवां संशोधन जो कि 1987 में किया गया था। और किस संशोधन द्वारा संपत्ति के अधिकार को मूल अधिकार से हटा दिया गया? तो चौवालीसवां संशोधन था जो कि उन्नीस सौ अठहत्तर यानी 1978 में किया गया था। मोस्ट इंपॉर्टेंट। आगे बढ़िए, अब क्या क्वेश्चन है हमारा, प्रकाश वर्ष किसकी इकाई? करेक्ट आंसर होगा दूरी की। क्वेश्चन कहाँ से टॉपिक, किस टॉपिक से दोस्तों, कहाँ से है? General science. क्वेश्चन हम लोगों ने देख लिए हैं, सीट हमारे सामने है। इसमें most important question general science के आपके फिजिक्स के भी, केमिस्ट्री के भी और बायो के भी कवर किए गए हैं। देखेंगे दोस्तों एक क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए सुपर साबित हो सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं हम लोग। क्वेश्चन था हमारा, प्रकाश वर्ष किसकी इकाई है? करेक्ट आंसर होगा दूरी की। पहला क्वेश्चन देखिए, जल में तैरना न्यूटन की गति के किस नियम के कारण संभव है? तो तृतीय नियम है। नेक्स्ट, यदि हम भूमध्य रेखा से ध्रुवों की ओर जाते हैं तो जी का मान क्या होता है? बढ़ता है। नेक्स्ट, एक नदी में चलता हुआ जहाज समुद्र में आता है तब जहाज का स्तर क्या होगा? थोड़ा ऊपर उठेगा। नेक्स्ट, बर्फ पर स्केटिंग करना प्रदर्शित करता है कि दाब बढ़ाने पर बर्फ के गलनांक पर क्या प्रभाव पड़ता है? बर्फ का गलनांक घट जाता है। ध्यान रखेंगे आप लोग। आगे बढ़िएगा, अगला क्वेश्चन क्या है दोस्तों हमारा, हाइड्रोजन से भरा रबड़ का गुब्बारा वायु में ऊपर जाकर फट जाता है क्योंकि वायुदाब ऊपर क्या होता है, घट जाता है। नेक्स्ट, सूर्य की ऊर्जा उत्पन्न होती है नाभिकीय संलयन द्वारा। नेक्स्ट, डायनेमो परिवर्तित करता है यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में। और वर्षा की बूंद का गोला आकार गोलाकार किस कारण से होता है? तो पृष्ठ तनाव के कारण। नेक्स्ट, तेल की एक छोटी बूंद पानी पर फैल जाती है क्योंकि तेल का पृष्ठ तनाव अधिक होता है। नेक्स्ट, लोहे की सुई पानी की सतह पर किस कारण से तैरती है? तो पृष्ठ तनाव के कारण। प्रेशर कुकर में भोजन कम समय में तैयार हो जाता है क्योंकि जल का क्वथनांक बढ़ जाता है। और दूरबीन का आविष्कार किसने किया था? गैलीलियो ने। आगे बढ़िएगा, हाइड्रोफोबिया रोग उत्पन्न होता है, वाहक इसका विषाणु है। चेचक की टीके की खोज किसने की थी? एडवर्ड जेनर ने। पेनिसिलिन की खोज किसने की थी? अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने। सबकी सीट भी आपकी पीडीएफ में लगी हुई है। नेक्स्ट, विश्व में सबसे तेज बढ़ने वाला पौधा कौन सा है? तो बांस है। पूरी तरह से आप अपडेट रहेंगे। आगे बढ़ते हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन क्या हमारा दोस्तों, तारपीन का तेल प्राप्त किया जाता है चीड़ से। नेक्स्ट, टिक्का रोग किस फसल से संबंधित है? मूंगफली से। धान में खैरा रोग किससे किसके कारण होता है? तो जस्ता की कमी के कारण। और लास्ट क्वेश्चन हमारा, लार किसके पाचन में सहायक होती है? करेक्ट आंसर होगा स्टार्च के। किसके? स्टार्च के। तो ये थे दोस्तों इस सीरीज के टॉप एमसीक्यूज के प्रश्न जिनको यहाँ पे हम लोगों ने सॉल्व किए हैं। उम्मीद है दोस्तों आप सभी लोगों ने सॉल्व किए होंगे और देखे होंगे कि यहाँ से आपके कितने प्रश्न सही हो रहे हैं। तो दोस्तों इसी तरह के वीडियोस के लिए आप हमारे स्टडी चैनल SHIVKRUPA CLASSES से जुड़े और चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हमारे द्वारा दिए जाने वाले सभी वीडियोस आप क्रम से सबसे पहले देख सकें। तो मिलते हैं दोस्तों हम नेक्स्ट वीडियोस में। Thanks for watching.